वेल्कम बैक तो पीसे सक्सेस बिल्ड तो एडिटेडिया का 2022 का येरली एडिसन आ चुका है फ्रॉम नवेंबर 21 तो नवेंबर 22 ओके सो जो आपका 68 फेब्रोरी में सेडियूल्ड है उसके लिए ये बुक काफी इंपोर्टेंट 1.5 येर्स के करेंट अफ्यर्स आपके पास ह काम हो जाएगा तो नहीं इस बुक में एस वन लाइनर और ब्रीफ थोड़ा सा एक्स्प्लानेशन के साथ सब कुछ दिया रहाता है ये बुक पीटी के लिए तो आपके लिए 100 परसेंट बिल्कुल सही बुक है प्लस साथ में अगर आप थोड़ा सा इस चैनल को जरूर लाइक करें और सबस्क्राइब करें मैं आपको थोड़ा सडिटरिया का जो बूस्टर डोस होता है वो भी आपको प्रोवाइट करने की कोशिज करूंगी ताकि आपको करेंट अप्प्रिटी सीखने के लिए मिलेगा इन्वार्मेंट के बारे में जानक सब्सक्राइब नहीं किया है और प्लीज दो सब्सक्राइब तो PCA सक्सेस्विल लेट स स्टार्ट ओके दफर्स्ट वन इस सो वी आव स्टार्ट विद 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 रूरी यस फटाफट 100.com जो फर्स्ट पेज़ पेस की रहती है महां से स्टार्ट करते हैं सो इंड इस फ्स फर्स आर्ट इशियल इंट्री इंटे बेस लूक अदालत लॉंच इंड सो पहला आअर्टिफीजल इट इंटेक लुक अदालत लूंच हुआ है जैपूर में जैपूर राजस्थान में जो किस कंपनी ने इसे लुंच किया है ओ जूपिट्स जस्टीस टेक वहां है धुपिटिस जेस्टिस टेक ऊब के एंडिजितल लोकदालत लॉंच किया है अभी हाल में हम देखेंगे कि बिहार में लगबग, पुराना लैंड डिस्पूट का एक केस था जो कि अभी 108 साल बाद डिस्टिकोट ने इससे सेटल किया है सो इतना जैस्टिस डिलेड है सो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए स्पीडी रिकवरी के लिए जो केसे पेंडिंग केसे काफी केसे पेंडिंग है तो जो डिसाइड किया गया है कि AI बेस्ट डिजिटल लोक अधालत को स्टेप बाई स्टेप हर एक जगर लॉंच किया जाए और सुरुवात इसकी हुई है जैपूर से ताकि केस जल्दी जल्दी रिजॉल्व हो जाए इसमें एक और जरूरी पॉइंट यह भी है कि किस कंपनी द्वारे किया गया तो जुपिटिस जस्टिस टेकनोलोजी दुन क्या है इंटरनेट सर्विस लांच किस किया है केला फाइबर ऑप्तिक नेटवर इसे अभी हाल में अपना इसपी लाइसन्स मिल है इंटरनेट सर्व्यस पिट लोग ए सब् irm के लोग है वहां पर उनको फ्री इंटरनेट के सुविदाप्रस तीन हजार से ज़्यादा ओफिसेज जो है वहां पर इंटरनेट के सर्विस प्रवाइट करने के लिए करला ने इनिसेटिव लॉंच किया है नेक्स्ट इंडिया फॉस्ट पॉर्ट विथ 100% लैंड लॉर्ड म है जवाहरलार नहरू पॉर्ट महारास्टरा में टो लांड लॉड लांड लॉड्र मॉडल से आप क्या समझते हैं तो इस मॉडल है कि जो पॉर्थ और यह वह एक्ट करेंगे जर्ड़ेटरी बॉड़्री ठीक है इस एक्ट रिक रिगुलेटरी मतलब कि एस लेंड लांड और जो प्राइवेट सर्विसेज होंगी वह अपना कार्गो हैंदलिंग का ऑपरेशन कंटिन्यू करेंगे और उनका जो रेविनी जेनरेट होगा उसमें जो पॉर्ट ऑथारेटी हैं उनका भी हिस्सा होगा तो इस तरह से यह लैंडलोड मॉडल है और लैंडलोड मॉडल को टॉप हंड्रेट मेजर पोड्स जो वर्ल्ड के उसमें 26 पोजीशन पर है जवालाल नहरू पोड ओके और यह रैंकिंग है लॉइट्स लिस्ट ऑफ टॉप हंड्रेट पोड्स 2021 भी इसमें जवालाल नहरू पोड का 26 पोजीशन है नेक्स्ट देखते हैं वेर वस इंडिया टैकल को एन्स लेट ओके जो हाइः वालिटी का गोड्ट एंद इसलवर है उन्हें रखा जाता है उसे बोलते हैं बूलीन बोलते हैं हाई व्याई क्वालिटी गोल्य आंस इल्वर को नेक्स्ट देखते हैं वेर वाज इंडिया स्फोर्स औलक्रोनिक डबल देकर बस So it is unveiled in Mumbai. Where was India's first indigenous hydrogen fuel battery bus inaugurated? So पहला indigenous hydrogen fuel battery bus inaugurate किया गया पूने. 7th number Where will India's first 3D printed post office be built? So 3D printed post office यह कहाँ बनाया जा रहा है? Bangalore में बनाया जा रहा है. पहला 3D printed post office अभी 3D printed post office कौन से company बना रही है? L&T. L&T एक मात्र company इंडिया की जो अभी 3D construction में के field में काम कर रही L&T. So L&T जोड़ा बनाई जाए रही है. Significance क्या होगा 3D printing post office का? यह cost effective होती है. और जो time है वह भी बहुत कम लगता है. एक महीने के अंदर यह post office ready हो गया. तो यह पी carbon dioxide release होता है इस process में. जब blue hydrogen होता है उसमें भी fossil fuels को use करते हैं, but उसमें क्या होता है कि जो carbon dioxide release होता है, उसको capture करते हैं. फिर है green hydrogen. Green hydrogen में क्या है कि हम water electrolysis के method को follow करते है, renewable energy के through हम derive करते hydrogen gas को. So hydrogen field generate करने के लिए हम water electrolysis जैसे process को follow करते हैं. इसे बोलते है green hydrogen, okay. Next, देखते हैं, 9th number. Sorry 8. Where was India's first earthquake memorial inaugurated? So first earthquake memorial inaugurated in Bhuj, Gujarat. Which state has announced to develop one Sanskrit speaking village in each district? So one Sanskrit speaking village in each district is coming up in Uttarakhand. Next, the name of India's first saline water lantern. So first saline water lantern का नाम है Rossny. So इसमें क्या है? Saline water lantern में कि जो electrolyte है, वो sea water होगा. ठीक है? Normal water से भी हम बना सकते हैं यह electrolyte वो उसमें अगर हम थोड़ा नमक मिला दें, तो उससे भी बनाया जा सकते हैं. Coastal area में यह launch किया जा रहा है Rossny को. Saline water lantern इसका नाम है Rossny. Next, which became the first functionally literate tribal district of India? So functionally literate tribal district. कौन है? Mandala, Madhya Pradesh में. So यह पहला tribal district है, जो functionally literate है. functionally literate मतलब उतना literacy level होनी चाहिए उस community के लोगों की जो अपने जो community के normal functioning और उसमें जितना भी आपको reading, writing and जो speaking skills चाहिए वो आपके पास होनी चाहिए मतलब minimum literacy level proper functioning of your community उतना आपको चाहिए. Which railway zone started the operation of India's longest goods train super vasaki. So super vasaki, इसके लंबाई लगभग सारे 3 km है, ओके और यह train start किया है, South East Central Railway ने. Next, in which state India's first education township will be developed? So, इंडिया का पहला education township यह develop कर रहा है, उत्तर प्रदेश. Okay, education township का जो यह idea है, वो single entry, multiple exit पे बेस्ट है. मतलब की क्या हुआ? की आप बिना कोई skill के enter कर रहे हो वहां पर और multiple professional skills आपको सिखा कर वहां से भेजा जा रहा है. So, इस idea पे बेस्ट है, यह education township model. Next, which is the first state in India to start online e-taxi service? So, it's Kerala. Next, where was India's first Himalayan spice garden established? So, Himalayan spice garden in Ranikhet, Utrakhan. 16, which is the first heritage site in India to have hydraulic lift facility? So, hydraulic lift facility लाए गया Elora Cubs में. Okay, तो इंडिया में टोटल 40 UNESCO sites हैं, उसमें से पहले में आता है, जो सबसे पहला UNESCO site का 1983 में दर्जा मिला था, अजन्ता, इलोडा और आग्रा फोर्ट और ताज महल को 1983 में मिला था और 40 UNESCO site अगर हम देखे तो कौन सा है? धोल वीरा, run-off कच्छ में. Okay, आगे देखते हैं, which is the first state in India to distribute seeds to farmer through blockchain technology? So, यह पहला state बना है, जो seed distribute करेगा using blockchain technology, वो है जारखंड. So, जारखंड blockchain technology यूज़ कर रहा, seed distribution के लिए, अब blockchain technology है कहा, basically, तो यह advanced database management system है, that allows transparent information sharing within, with store data in a block, मतलब कि क्या है कि sharing within एक जो business model है, उसमें हम data को share करते है, एक database को share करते हैं, transparent info को share करते हैं, और जो data वो block के form में store होती है, ठीक है, और एक दूसरे से link होती है, like a chain, और क्या होगा कि यह जो data होता है, वो आप उसको edit नहीं कर सकते, तो data as it is, आप उसको किस तरह से alteration नहीं कर सकते, तो misuse का खतरा कम होता है, तो seed distribution में जहां से start होता है, जैसे की seed जहां से procure किया गया, उस level से start होता है seed distribution, सो वहां से procurement level से लेकर final जो beneficiary है, वहां पर पहुंचने तक यह साड़ा जो data है, वो store किया जाएगा, इस से middle man का जो खतरा है, जो बना रहता है, farmers को benefit सहीं तरीके से नहीं पहुंच पाता, वो सब अब थोड़ा बहुत control हो सकेगा, इस process को अगर अच्छे से follow किया जाए तो, next, where was the first drone school of North East India open, तो पहला drone school गुहार्टी में असम में खोला जा रहा है, North East India का, okay, अभी recently, global drone expo कहा हुआ था, चैन्नाई में हुआ था, next, where is the biggest international museum of Harappan culture being built, तो international museum Harappan culture का, राखी गड़ी हर्याना में बनाया जा रहा है, where was India's largest rubber dam inaugurated, तो इंडिया का largest rubber dam, फल्गु नदी पे, गया में, गया जी डैम, इसका नाम रखा कहा है, to maintain the water of फल्गु रिवर, गया में बनाया जा रहा है, which is declared as the first clean sujal प्रदेश of India, तो पहला sujal प्रदेश, sujal प्रदेश मतलब की clean tap water provide करना, ODF plus होना, यह सब तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, और पहला sujal प्रदेश जो बनाया, clean sujal प्रदेश वो है, अन्दमान निकोपार, 100% tap water provide करने में भी clean tap water provide करने में भी state and UTs में अन्दमान का third ranking है, after Goa and Telangana, next, where was India's first lithium ion cell manufacturing factory inaugurated, so, पहला lithium ion cell manufacturing factory, तीरुपती में inaudate किया गया है, next, India's first national electric pride platform, e-fast India launched by, so it is launched by Niti Aayog, India's first forestry university will be established in Telangana, so forestry university कहां पर launch किया जा रहा है, Telangana में, और ये इंडिया का पहला होगा, और पूरा globally, अगर वल्ड में देखे तो ये तीसरा है, तीसरा है after Russia and China, next, which became the first smart city in India to implement digital addressing system, so it's indoor, next, which is the first fully digitally literate panchayat in India, fully digitally literate panchayat, so it's Pulumpara panchayat of Kerala, Pulumpara panchayat is fully digitally literate panchayat, अच्छा, अब पहला जो district है, जिसके हर एक village में panchayat, वो कौन सा है, जामतारा, हर एक village में panchayat, जामतारा, और ऐसा district, जिसका हर एक panchayat में library हो, वो है, पुर्निया और बिहार, पुर्निया डिस्टिक और बिहार, और हर एक village में, sorry, library हो, वो है जामतारा, next, where was Asia's largest compressed biogas plant inundated, so compressed biogas gas plant, Asia का largest, संगरूर, Punjab में खोला जा रहा है, which become the first state in the country to start MBBS course in Hindi, so MBBS course को Hindi में लाने वाला पहला state है, Madhya Pradesh, so Hindi medium से पढ़ाई करने वाले, बच्चे जो doctor's बनना जाते हैं, उनके लिए ये आगे की पढ़ाई काफी सरल हो जाएगी, जब कोर्स हिंदी में आ जाएंगे, सो पहला Avalanche Surveillance Radar इंस्टॉल किया गया सिक्की में, Avalanche क्या होता है, जब पहार पर जो बढफ होती है, वो अचानक गिरती है, slide करती है, और जब यही soil का जब slide होता है, तो उसे हम landslide बोलते हैं, जब कुछ हिस्सा पहार का rocks का कटके गिरता है, तो उसे हम landslide बोलते हैं, जब ice का हिस्सा गिरता है, तो उसे हम Avalanche बोलते हैं, which is the first e-commerce company to set up a solar farm in India, so solar farm setup करने वाला पहला e-commerce company कौन है, तो वो है Amazon, कहां पर setup करेगा, तीन solar farm setup करेगा, राजस्थान में, तो यह भी आप mark कर सकते हैं, कहां पर setup कर रही है Amazon, तो राजस्थान में, which state has launched India's first migration monitoring system, named migration tracking system, so migration tracking system launch करेगा महारास्टरा, which has become the first fully 5G network airport in India, तो first fully 5G network airport India का बना है Delhi International Airport, 33, which state has decided to make glass bangles from seized liquor bottles, तो बिहार में सराब बंदी है, तो जो भी liquor bottle seized होते हैं, जो illegal तरीके से state में आते हैं, तो उन्हें जो seized के वाब bottle से उससे अब glass bangles बनाएगा बिहार, the first police force in the country to make collection of forensic evidence mandatory for offences punishable with more than 6 years of punishment, so जो भी offences है, जिसमें punishment 6 years से जादा है, उसमें forensic evidence collect करना mandatory कर दी है, डेल ही police ने, so offences like murder, rape, इस तरह के जो offences जिसमें सजा 6 साल से जादा होती है, उसमें आपको forensic evidence collect करना mandatory है, which railway zone has opened India's longest skywalk, so longest skywalk Mumbai city में western railway के द्वारा खोला जा रहा है, which state witness the maximum number of foreign tourists in the year 2021-2022, so this is going to be important, so foreign tourist सबसे जादा आया है किसे state में महारास्टरा में और second position में है Tamil Nadu, next in the year 2021-2022, which state witness maximum domestic tourist for from all over the, all over India, so domestic tourist जो विदिन कंट्री है, वो सबसे जादा witness के है Tamil Nadu ने, and second number पे है उत्तर प्रदेश, 38, which expressway is being developed as India's first elevated urban expressway, so Dwari का expressway को develop किया जादा है, first elevated urban expressway की तरह, in which state the foundation stone of first nano uria factory of South India was led, so पहला करनाटका में और India का पहला nano uria factory गुजरात में setup किया गया, which state government has announced to set up India's first e-west eco-park, so पहला e-west eco-park, किस state government ने अनूंस किया, तो Delhi ही ने, who become the first Indian to complete NASA's international air and space program, so C is Janhvi Dungeti, Janhvi Dungeti C, completed NASA's international air and space program, which state has become the first state in India to connect all registered commercial vehicle with vehicle location tracking device VLTD to emergency response system ERSS, so it is Himachal Pradesh, what is the name of India's first drone carrying human passenger, so first drone carrying human passenger, name is Vadoon, next 44, in which city India's first brain health clinic was inaugurated, so first brain health clinic is inaugurated in Bangalore, 45, which is the first state in the country to start a semiconductor policy, semi-conductor policy लाने वाला पहला पहला एस्ट इंडिया का है गुजरात, what is the name, 46 number, what is the name of India's first learning robot, launched by Indus International School, so Indus International School's first learning robot is EGLE, HAL, Hindustan Aeronautics Limited, has announced the opening of its first foreign office in which country, so first foreign office of HAL is going to come up in Malaysia, which is the first union territory to set up Atal Tinkering Lab in collaboration with Niti Ayo, so about 580 lab is going to be established in union territory of Jammu and Kasmid, which is the first state in India to launch Sioux and Leather Product Policy, so Sioux and Leather Product Policy 2022 लाने वाला एस्ट है, India is Tamil Nadu, next which is the 12th company of India to have the status of Maharatna, so it's not Maharum, Maharatna, So, यह है R.E.C. Rural Electrification Corporation, R.E.C. So, R.E.C. यह काफी इंपोर्टन रोल प्ले किया दिन दयालोपाद है, ग्राम जोती योजना और सभाग योजना को लांच करने में और इसे बाढ़ा हुआ, महारतन कंपनी का दर्जा दिया गया, which has been given the status of the best Jew of India. So, the best Jew of India status is given to Padmaja Naidu Himalayan Geological Park and it's in Darjali, okay. So, India, sorry, Bihar का second Jew, कहां बनाया जा रहा है, तो अरडिया में, अरडिया में बनाया जा रहा है, Rani Ganj block में. Next, which is the first company in India to manufacture air gas mixture? So, वो कमपनी है, Fuel Flip Energy, Fuel Flip Energy जो है, वो लाड़ी है, पहला air gas mixture इंडिया में manufacture करीगी, ये make-in इंडिया को boost मिलेगा, पहले क्या था, कि हम जो air gas mixture है, वो USA, Germany, Italy ये सबसे import करते थे, तो अब हम इंडिया में ही बनाएंगे air gas mixture, और कौन से company बनाएगी, पहला रेलवे स्टेशन था, नागलेंड का दीमापूर रेलवे स्टेशन, ठीक है, अभी जो दूसरा है, 119 साल बाद बनाए गया है, सोखवी रेलवे स्टेशन, सोखवी रेलवे स्टेशन, 119 साल बाद, ये दूसरा, दूसरा ही रेलवे स्टेशन है नागलेंड का, ओके, पहला रेलवे स्टेशन कौन था, बोरी बंदर, इन मुंबई ये पहला railway station है इंडिया का पहली train चली थी बोरी बंदर से थाने 1853 में और वो समय किसका था लॉर्ड डॉल होजी के समय में ठीक है अठाड़ा सो तेईज में सिर्थ शेट गवीजिताइब फट्री रास्टा इस अगराइगा अरुनाचल प्रदेश में बीया रोगो इसके बारे में मैंने अपने प्रीविश वीडियो में बनाए स्टील स्लाइक जोट के अड्वान्टेज क्या होते हैं आप सारे वीडियो को जाकर एंद्टेडिया का प्लेइस्ट बना वहां से आप जाके सारे करेंट अफ्यर्स देख सकते हैं ओके, next, where is the world's largest carbon fiber plant being built, so world's largest carbon fiber plant, कौन बना रहा है, तो बना रहा है, रेलाइन्स इंडुस्ट्री इस लिमिटेड, कहाँ पर, हजीडा, गुजरात में, next, where is the foundation stone of the world's first compressed natural gas terminal lead, so first compressed natural gas terminal world का, यह भावनगर गुजरात में, यहाँ पर इसका new रखी गई है, which country started giving the world's first inhalable vaccine against COVID-19, so जहाँ से सुर्वात हुए है, चाईना पहला first inhalable vaccine बनारे COVID-19 का, which country launched the world's first passenger train powered by hydrogen, so it's Germany, 60, which is the first country in the world to make a law for providing free sanitary pads to women, so let's say Scotland, who become the youngest person to fly solo around the world, Mack Rutherford, Mack Rutherford is the first person to fly solo around the world, 62, which country has emerged as the world's largest producer and consumer of sugar, so India has become the largest producer as well as consumer of sugar in the world, 64, the world's dirtiest man, Amau Haji passed away, he belonged to which country, so he belonged to Iran, 64, which country is building the world's first floating city, so it is being built in the on the coast of Busan city of South Korea, so there is one contradiction, Maldives also claims to be building first floating city, so you may go and check whether it's South Korea or Maldives but on various sites I have seen South Korea only, so South Korea, 65, scientist of which university have created the world's first synthetic embryo, so from Cambridge University UK, they have created first synthetic embryo, the world's first right to repair act passed by, so it is passed by New York Assembly, New York Legislature USA, 67, which is the 56th member country to join the Commonwealth of Nations, so 56th member country here Togo, 55th Gabon, next which will be the 20th member country of Eurozone to adopt Euro currency from January 1, 2023, so it is Crotia, these questions are important for example, which city has been named as the first cultural and tourism capital of SCO for the year 2022 and 2023, so for the first time cultural and tourism capital has been named in SCO and it's Varanasi, which country is sorry and if we are talking about SCO, so SCO 2023 summit India host karega and abhi jo huwa tha Samarkand, Ujbekistan na host kaya tha and theme is baraka tha food security, so amid Russia Ukraine war, the SCO theme for 2022 was food security, which country issued red weather warning for the first time due to extreme heat, so red weather warning issue karne wala country hai, Britain haali me is in the red weather warning issue ke tha, red weather warning matlab extremely dangerous weather is coming and it may threaten lives, okay, next 21, which company has introduced the world's first cloud computing laptop, so first cloud computing laptop developed kya hai, google na hai, which country has launched the first space based solar telescope, CUAFU-1 to study the sun, so to study the sun, solar telescope name CUAFU-1 is developed by China, in which country ah sorry in which country has announced the launch of its first lunar rover named Rasid, which country not in which, which country has launched ah lunar rover named Rasid, so it is UAE United Arab Emirates, its ah lunar rover name is Rasid, where was India's first indigenous aircraft carrier INS Vikrant commissioned, so it was commissioned in Cochin, shipyard limited, which country created the world first clone based arctic wolf named Maya, so in option after saying Maya you can mark India, if you do not know the correct answer, so it is China not India, so clone based arctic wolf is created by China. Next what is the name of the first lunar mission of South Korea, so it is Danuri, Danuri is the first lunar mission of South Korea, IIT Hyderabad has developed India's first 3D printed artificial cornea in collaboration with, so in collaboration with centre for cellular and molecular biology. 78 in which state India's first observatory will be established to monitor activities in space, so it is in Uttarakhand, which is the first country in the world to approve a bivalent vaccine for the Omicron virus, so bivalent vaccine for the Omicron Omicron virus is being developed by UK. 80 which is the first Indian institute to join IBM quantum network, so it is IIT Madras. Now coming to the sports what effort 100, so 81 number which country will host the first edition of ICC women's under 19 cricket world cup in 2023, so it will be hosted by South Africa. Who became the first Indian wrestler to win gold medal in under 23 world wrestling championship 2022, Amman Seherawat. Who became the first Indian women player to win ICC player of the month, so it is first women player to win ICC player of the month, Harman Preet Kaur for September month 2022. Next, the first Indian player to win the Diamond League 2022 in Javelin through, Neeraj Chopra. 85 who has become the first fast baller to complete 950 wickets in international cricket, James Anderson. 86 who became the first Indian female player to win a gold medal in the under 20 world wrestling championship. So under 20 world wrestling championship mein gold lane wali pahle female player hai. Antim Panghal 87 who became the first Indian player to play 100 matches in each three formats of cricket like test, T20 and ODI Virat Kohli. Who became the fastest Indian baller to take 150 wicket in ODI cricket. So fastest Indian baller is Mohammed Sami. Which city has announced has been announced to be developed as the world's largest sports city. So it's Ahmedabad. Ahmedabad has been announced as the world's largest sports city at the upcoming different sports stadium mein. Who became the second highest run scorer for India in international cricket surpassing Rahul Dravid. So second highest run scorer for India is Virat Kohli. Now coming to the environment and ecology current affair. Which state has got the maximum number of Ramsar sites in India. So India has now total of 75 Ramsar sites and Tamil Nadu with 14 Ramsar sites is at top surpassing Uttar Pradesh which has 10 Ramsar sites. Next where was India's first liquefied natural gas fueled green truck launched. So it's in Pune by Blue Energy Motors. 93 which is the first converted bio village of India. So first bio village of India is Daspada village Tri Pura. 94 which was declared as India's first 24 into 7 solar powered village. So it's Modeda village Gujarat. Where was India where was the world's largest wind solar power plant of 600 megawatt capacity commission. So it's commissioning Jaisal Mill jahaan hawa aur donon ki achhi mantra bani rahati hai. Which state notified India's first dugong conservation reserve. So dugong conservation reserve notified tamil nadu ne. Also first slender loris sanctuary notify karna wala state bhi hai tamil nadu. 98 in which state the world's largest jungle safari park has been announced to be developed in the Adavali range. So jungle safari Haryana. Haryana largest dingle safari announced kiya hai in the Adavali range. Which country did the most deforestation in the year 2021. So most deforestation karna wala country hai Brazil. 100 number question which is the which is being developed as India's first carbon neutral airport by the airport authority of India. So it's Leh Airport Ladakh. So now we'll see some national festival chapter 2 of this book. So Pahalgaam bird festival Pahalgaam bird festival hua tha October mein Jammu and Kasmir mein. Kahan ka festival hee Jammu and Kasmir ka. Nua khai September ke mahina mein Odisha mein. Okay. Sumang Leela festival Manipur mein. And Bathukama flower festival Telangana mein. Adipur festival Tamil Nadu mein. And Onam festival Kerala. Kharchi festival Tripura harvest festival hee. Mango festival Lakhnao mein. Uttar Pradesh. Ambu bachi fair Asam mein. Okay. Ambu bachi mila lagta hai. Kamakhya Devi temple mein. Okay. Wahaan pe us time mein. Jho. Tien din ke liye June ke mahina mein. Brahmaputra nadhi ka paani bhi lal ho jata hai. Due to presence of Brahmaputra go red river bhi kahta hai. Jho river ka base Usmane iron ki maatra jada hai. Is wajay se paani lal na jata hai. Biko festival of Asam. Then Lavender festival Jammu and Kasmir. Thrisurpuram festival is of Kedala. Sidhu lili festival Manipur ka hai. Rongali and Bohag Bihu festival. So it's of Asam. Madhavpur fair Gujarat. Madhavpur fair Gujarat mein lagta hai. Shri Chris Norokmani ka vivaah ko celebrate kiya jata hai. Madhavpur fair. Next. Sarhul festival Jhaadkhand mein. National Culture festival. March ke mahina mein. Andhra Pradesh mein manaya jata hai. Next. Dekhte hai. Kambala festival. Karnatka mein. March ke mahina mein. Dol Jatra. Dol Jatra hai. West Bengal ka. Yeh bhi March mein manaya jata hai. Herat festival. Jammu and Kasmir ka hai. Spittuk Gujarat festival. Yeh Ladakh ka hai. Ferwari mein manaya jata hai. Ratht Sabtami ko dekhe toh. Andhra Pradesh manati hai. February mein. Toad gaya festival. Harunachal Pradesh ka hai. Ferwari ke mahina mein. Conchot. Conchot Jammu Kasmir festival hai. Jho married women hao celebrate karthi. Conchot. Losar festival Ladakh ka hai. Ferwari mein. Losung ya Namsung festival. It is of Sikkim. Celebrated in January. Kachai lemon festival. Manipur ka hai. Celebrated in January. Jalikatu festival. Tamil Nadu ka hai. Also celebrated in January. Now, Silpgram festival. Celebrated in Udaipur Rajasthan in December. Hornbill festival in Nagaland. Celebrated in December. So, Puskar Mahatso. It is of Jammu and Kasmir and it is celebrated in December. International science festival. It was celebrated in December and in Panji Goa. International science festival Panji Goa. Aharbal festival again of Jammu and Kasmir. Celebrated in November 2021. And last cherry blossom festival. Celebrated in November by Meghalaya. Okay. So, that is all for today. Hope you like the video. Video like kare, share kare and subscribe kare and watch till the end. and thanks for watching.